एक किताब में कुछ लिखा था और वो ऐसा लिखा था जो कि इंसान की बुद्धि को भ्रष्ट करने वाला था। उस किताब में जो लिखा था, उस लिखाई को पढ़ करके एक औरत अपने देवर के साथ वो सब काम करने लगी जो उसको नहीं करने चाहिए थे। और फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पर खुलता है एक बहुत बड़ा भेद। आखिर क्या हुआ था इस घटना के अंदर, पूरी सच्चाई जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और तिरछी बात चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों यह घटना Uttar_Pradesh ke Sitapur थाना क्षेत्र के mahmudabad की है। mahmudabad के अंदर एक रमेश नाम का लड़का रहा करता है। वह अपने परिवार के अंदर उसका छोटा भाई है, वह खुद है, मम्मी पापा हैं, ये सभी लोग रहा करते हैं। और रमेश बाहर नौकरी किया करता है और अपने परिवार का भरण पोषण कर रहा है। शादी उसकी अभी हुई नहीं है, तो वह रात की ड्यूटी करने के लिए वह घर से ड्यूटी पर जा रहा था। तभी रास्ते में एक औरत रो रही थी, बैठी हुई, अकेली थी, उसके पास कोई नहीं था। तो वह उस औरत के पास बैठकर उससे पूछने लगता है कि क्या दिक्कत है तुम्हें। तो वह औरत जिसका नाम था निर्मला देवी, वह कहती है कि मेरा इस संसार में कोई भी नहीं है, मैं अकेली हूँ, ना ही मुझसे कोई शादी करने वाला है और ना ही मेरे साथ कोई चलने वाला है। तो यहाँ पर वह जो लड़का होता है रमेश, वह देखता है कि लड़की तो खूबसूरत है। तो रमेश कह देता है कि मैं तुमसे शादी करूँगा। कौन कहता है तुम्हारा इस संसार में कोई नहीं है, मैं तुम्हारा अपना बनूंगा। तो उसे अपने साथ ले आता है और उसके साथ शादी कर लेता है। शादी होने के बाद अब निर्मला देवी उसके घर में रहने लगती है। और दोस्तों घर में रहते रहते अब जो रमेश होता है वह तो ड्यूटी पर जाया करता है, ज़्यादा समय ड्यूटी पर रहा करता। घर में निर्मला अकेली रहा करती। निर्मला का देवर भी था, उसके सास ससुर भी थे, लेकिन पति घर पर नहीं रहा करता था। अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, अब एक किताब होती है जिसको निर्मला देवी बार-बार पढ़ा करती है। उस किताब को पढ़ कर के वह न जाने क्या अपने मन में विचार करने लगती है और उस किताब के अंदर जो लिखा था उसको भी मैं बाद में बताऊंगा। तो वह क्या विचार करने लगती है, वह अपने देवर के साथ संबंध बनाने लगती है। जब उसका पति घर पर नहीं होता है तो देवर के साथ वह रंगरलियां मनाने लगती है। और फिर दोस्तों उसके बाद धीरे-धीरे कुछ समय और गुजरता है। जब कुछ समय और गुजरता है तो उसके पति रमेश को पता लग जाता है कि आखिर घर के अंदर मामला क्या चल रहा है। तो वह अपने घर पर आता है, अपने छोटे भाई से कहता है कि तू कर क्या रहा है, यह तेरी भाभी है, मैंने इससे शादी की। तो उसके बाद वह अपने छोटे भाई को शहर भेज देता है, ज़्यादा लड़ाई नहीं करता घर के अंदर, जिससे कि मामला घर के अंदर ही बना रहे। उसका छोटा भाई शहर चला जाता है। तो अब फिर से निर्मला अकेली रह जाती है, उसका पति तो ड्यूटी पर रहा करता है। अब यहाँ पर वह सोचती है कि अब इसको रास्ते से ही हटाना पड़ेगा, क्योंकि इसने तो मेरी ज़िंदगी ही नरक बना दी है। यह उसके साथ संबंध नहीं बनाता था, टाइम पर नहीं आता था।
तो यहाँ पर क्या होता है, रमेश को जो निर्मला देवी है सुनसान जगह पर ले जाती है घूमने के बहाने रात के समय में कि मेरा जीसा उखड़ रहा है, मुझे थोड़ा सा घुमा लाओ। उसके बाद क्या होता है दोस्तों, रमेश को ना उसके माँ बाप का पता था, ना उसके परिवार का पता था, सिर्फ शादी कर ली थी, और जो कि बहुत गलत था, पता होना चाहिए इंसान को इंसान के बारे में। अब यहाँ पर रमेश उसको घुमाने के लिए सुनसान जगह पर ले जाता है, तो यहाँ पर वह उसके ऊपर जानलेवा हमला करना स्टार्ट कर देती है। उसके पास चाकू था, लेकिन दोस्तों रमेश लड़का था, वह उससे छूट करके वहीं पर पड़ोस में ही थाना था, पुलिस चौकी थी, वहाँ पर पुलिस वालों के पास पहुँच जाता है और सारी घटना बताता है। पुलिस तुरंत वहाँ से भागती है और उस लड़की को गिरफ्तार कर लिया जाता है। दोस्तों उसके बाद यहाँ पर एक ऐसा भेद खुलता है जिसे सुनकर पुलिस भी हैरान रह जाती है। वह जो लड़की थी उसका जो बैकग्राउंड था वो ये था कि वह लड़कों से शादी करती और शादी करने के बाद कुछ दिन तक रहती, फिर उन्हें छोड़ करके वहाँ से फरार हो जाती और फिर दूसरी शादी कर लिया करती। तो इसका रीज़न पूछा पुलिस ने कि तू ऐसे शादी क्यों करती है तरह तरह के लड़कों से? तो वह बताती है कि मेरे पास एक किताब है और इस किताब में लिखा हुआ है कि अगर जवान होना है या फिर जवान ही रहना है सदा के लिए तो जितने भी हो सके उतने ज़्यादा से ज़्यादा लड़कों के साथ संबंध बनाने चाहिए। तो दोस्तों यह बताती थी जब उसका पति उससे थक जाया करता था तो उसको लगता कि संबंधों में कमी आ रही है, तो उस पति को छोड़ करके दूसरा पति कर लिया करती थी। इस तरह से उसका काम चल रहा था। पुलिस उसको अरेस्ट करके धारा मुकदमा दर्ज कर लेती है धोखाधड़ी का, और फिर दोस्तों उसको जेल में डाल दिया जाता है। तो आप क्या कहना चाहते हो, क्या ऐसा हो सकता है कि ज़्यादा संबंध बनाने से कोई जवान रह सके? दोस्तों ये सब कोरी कल्पनाएं हैं, क्योंकि परमात्मा ने वो कहते हैं कि जितनी चाबी भरी राम ने उतना चले खिलौना। परमात्मा ने जितना ऊपर से हिसाब किताब तय करके भेजा है उतने ही दिनों तक जवानी रहेगी, उतने ही दिनों तक बुढ़ापा, और उतने ही दिन में इस दुनिया को छोड़कर इंसान जाता है। ऐसा कुछ नहीं होता, ये सिर्फ और सिर्फ मनगढ़ंत बातें होती हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो उसको शेयर ज़रूर कर दिया करें। और यह जो किताबें होती है प्लेटफॉर्म पे बिका करती हैं, इनके चक्करों में ज़्यादा ना पड़े, ये घरों को तो तबाह कर देती हैं। इनमें ऐसे ऐसे जादू टोना लिखे हुए होते हैं कि लोग अपने घर में आकर के उन जादू टोनों को करते हैं और जीवन को बर्बाद कर लेते हैं। तो इनसे बचकर रहें, सावधानी से रहें, सुरक्षा से रहें। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें। जय हिंद, जय भारत।